विद्यार्थी नमस्कार, इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम पढ़ेंगे तृतीय वर्ष यानी Third Year का स्नातक तृतीय वर्ष का जो प्रथम प्रश्न पत्र है। According to New Education Policy for MP College student में हम बात करेंगे FOUNDATION COURSE यानी आधार पाठ्यक्रम का पहला पेपर, जिसका नाम है हिंदी भाषा। कोर्स का शीर्षक है टाइटल ऑफ द कोर्स भाषा और संस्कृति। Unit-2 में दिया हुआ विद्यानिवास मिश्र का परिचय और उनका पाठ आँगन का पंछी, महात्मा गाँधी की आत्मकथा के अंश और विश्व के प्रमुख धर्म। तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे Unit-2 का पहला वीडियो लेक्चर विद्यानिवास मिश्र का परिचय पाठ और उनका जो पाठ लिखा हुआ आँगन के पंछी। तो विद्यानिवास मिश्र की जीवनी के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, उनका जीवन परिचय। विद्यानिवास मिश्र का जन्म 28 जनवरी 1926 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद के पकड़डीहा गांव में हुआ था। इन्होंने 1945 में प्रयाग विश्वविद्यालय से संस्कृत में एमए करने के पश्चात हिंदी साहित्य सम्मेलन में स्वर राहुल सांकृत्यायन के निर्देशन में शोध कार्य किया। तदुपरांत विंध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के सूचना विभागों में संबंध, संबंध रहे। वर्ष 1957 में विश्वविद्यालय सेवा से जुड़े और डॉक्टर मिश्र ने गोरखपुर विश्वविद्यालय, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय और आगरा विश्वविद्यालय में संस्कृत और भाषा विज्ञान का अध्यापन किया। मिश्र जी का काशी विद्यापीठ संपूर्णानंद विश्वविद्यालय वाराणसी के कुलपति और नव भारत टाइम्स के प्रधान संपादक भी रहे। विद्यार्थियों याद रखिएगा कि नव भारत टाइम्स के प्रधान संपादक भी रहे हैं। अपनी साहित्य सेवाओं के लिए इनको भारत सरकार ने पद्मश्री 1988 में, भारतीय ज्ञानपीठ के मूर्ति देवी पुरस्कार 1990 और के के बिरला फाउंडेशन शंकर पुरस्कार सहित अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुके हैं। इनकी मृत्यु 14 फरवरी 2005 को हुई थी। इनकी प्रमुख रचना मिश्र जी की प्रकाशित कृतियों की संख्या 70 से अधिक है, जिनमें व्यक्ति व्यंजक निबंध संग्रह, आलोचनात्मक और विवेचनात्मक कृतियाँ, भाषा चिंतन के क्षेत्र में शोध ग्रंथ और कविता संकलन सम्मिलित है। डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र आधुनिक ज्ञान, विज्ञान, समाज, संस्कृति, साहित्य, कला के नवीनतम चेतन और तेजस्वी से मंडित है। संस्कृत भाषा के साथ ही हिंदी और अंग्रेजी साहित्य के मर्मज्ञ डॉक्टर मिश्र अनेक संस्थाओं में सम्मानित सदस्य रहे हैं। इनके कुछ प्रमुख रचनाएं चितवन की छांव, कदम की फूली डाल, तुम चंदन हम पानी, आँगन के पंछी और बंजारा मन, मैंने सिल पहुंचाइए, बसंत आ गया पर कोई उत्कंठा नहीं है, मैंने राम का मुकुट भीग रहा है, मेरे नाम मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, हल्दी और दूब, कटीले तारों के आर पार, कौन तू फुलवा बीनन हारी, काव्य संग्रह में पानी की पुकार, कहानी संग्रह में ब्रह्मरंजन का पचड़ा और आलोचनात्मक ग्रंथ में तुलसीदास भक्ति प्रबंधन का नया उत्कृष्ट, आज के हिंदी कवि अज्ञेय, कबीर वंचना वंचानामृत, रहीम रचनावली और रसखान ग्रंथावली।
तो विद्यार्थियों, ये था इनके बारे में डिटेल्स। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर इनका जो पाठ हमारे सिलेबस में दिया हुआ है, पाठ का जो नाम है उसके बारे में भी हम लोग चलते हैं और आगे बात करते हैं। पाठ आँगन का पंछी जो हमारे सिलेबस में दिया हुआ है उसको हम डिटेल में देखने जा रहे हैं। तो आँगन का पंछी बहुत बड़ा चैप्टर है और इसमें कहानी बताइए कि गोरैया की कहानी। आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, ये गोरैया चिड़िया है। इस आप लोगों ने सबको इस चिड़िया को देखा होगा। इस चिड़िया की खास बात ये होती है कि हमारे घरों में ये घोंसला बनाती है और इंसानों के साथ रहना पसंद करती है। तो पाठ बहुत बड़ा है, चैप्टर बहुत बड़ा है, मैं यहाँ पर इसको संक्षिप्त में बताने जा रहा हूँ और फिर आगे इसके कुछ शब्दावली को देखेंगे और फिर इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। गाँव में कहा जाता है कि जिस घर में गोरैया अपना घोंसला नहीं बनाती है वह घर निर्विष से हो जाता है। इस तरह से घर के आँगन में गोरैया का ठीड होकर चहचहाना, दाने चुनकर मुंडेर पर सुबह हर कहीं तिनके बिखरना और घूम फिरकर रात में घर में ही बस जाना, अपनी बढ़ती चाहने वाली गृहस्थी के लिए बच्चों की किलकारी मीठी शरारत और निर्भय उच्छलता बहुत से होती है। एक से एक चटीले, एक से खुशबू वाले, एक से कटीले पर बेला, गुलाब, जूही, चमेली, कुमुद, कमल बहुत कम आँगन में मिलते हैं और अकिंचन से अकिंचित की वेदों वेदी जरूर मिलती है और उस वेदी पर तुलसी की मंजरी जरूर खिलती है। जिस तरह गोरैया में कोई रूप रंग की विशेषता नहीं होती, कंठ में कोई विशेष प्रकार की विशलता नहीं होती है, उड़ान विशेष क्षमता नहीं होती, महज आँगन में फुदकने का उछाल है। उसी प्रकार तुलसी के पौधे में ना तो सघन छांव की शीतलता है, ना गंध का जादू है, रूप का श्रृंगार केवल आँगन का दुख दर्द उत्कंठा है। तुलसी की पूजा के लिए तो खैर शास्त्रीय आधार है, पर गोरैया के लिए मात्र जन विश्वास का उपहार भर है। वह पक्षियों में ब्राह्मण है, याद रखिएगा विद्यार्थियों, गोरैया क्या है? पक्षियों में ब्राह्मण है। इसलिए इतनी ढीठ और इतनी मंगलास्पद है कि लोग चिड़िया का शिकार करते भी है, वे गोरैया को नहीं मारते हैं। गोरैया मारना पाप समझते हैं। मैंने अपने ससुराल के बड़े आँगन में देखा है कि वहां गोरैया के, के आँगन के चारों ओर ओरैयों के नीचे बराबर लटकाई रहती है और धान की मंजरियों की यह पंक्ति है। शायद इसलिए कि गोरैया को भी इनके प्रति मोह हो और हाल उस सुखाया जाता है और उस पर बराबर गोरैया के दल के दल आते रहते हैं। जरा सी देर में, जरा सी इशारे में यह दल तीतर भीतर हो जाते हैं, पर जरा सी आंख ओझल होते ही फिर वहीं जम जमते हुए भी वह स्वच्छंद रहते हैं। वह आँगन न बाड़ा तो है पर भरा नहीं है। साल में केवल कभी कभी वहाँ आँगन मेहमानों की तरह आए हुए बच्चों से भरता है, पर आँगन उनसे भरने वाला है।
या इसी आशा और इसी स्मृतियों में गोरैया को ऐसा प्यार दिया जाता है। एक दिन मैं वहीं था जबकि किस अखबार में पढ़ा कि चीन में एक नया पुरुषार्थ जागा है। वहाँ की उत्साही सरकार ने गोरैया को खेती का शत्रु मानकर उसके खिलाफ मुहिम की है। खैर, चीन में अभियान हो और वह सामूहिक ना हो तो ये अनहोनी बात होगी। पर जब यह पढ़ा कि कुछ लोगों की तादाद में वहाँ की तरुण सैनिकों ने बंदूक लेकर गोरैया के शिकार के लिए हँसी भी आना और रोना भी आना पड़ा। हँसी इसलिए कि गोरैया पर वीरता का अपव्यय हो रहा है और रोना इसलिए कि जिस तरीके से, जिस पैमाने पर गोरैया के वध की योजना बनाई गई वह अमानी अमानवीय है। उसी अखबार में पढ़ा कि बंदूक दाग दाग कर झुंड के झुंड इन गोरैया को खदेड़ते हैं और खदेड़ते रहते ताकि वह कहीं भी बैठने को ठोर ना पा सके और अंत में बेदम हो ऐसे मालूम मासूम और मनुष्य के प्रति सच विश्वास इसलिए रखने वाले पक्षी को इस प्रकार निर्मूल करने की योजना सचमुच उन्माद में प्रेरित नहीं है तो क्या है। मैं भी बुद्धि कविताएँ पढ़ी हैं, निर्माण पर शोक प्रकट किए हैं, जबकि मनुष्य का शव कफन के लिए भी तरस रहा है। जहाँ चींटियों के लिए आटा छींटने और मछलियों के लिए आटे की गोली फेंकने पर व्यंग मनुष्य भूखे मर रहे हैं, जहाँ की गुलाब की क्यारियों पर तरस खाया गया है, क्योंकि गेहूँ के देश में कमी है और जहाँ की कला और उपासना को ऐश समझा जाता है, जबकि मनुष्य अभियान की सफाई के लिए उन कविताओं को एक एक करके याद किया, पर मुझे झेलेगा कि यह तो अभाव की पूर्ति की योजना नहीं है। यह तो पूंजी को समाप्त करने के लिए भी आयो मनुष्य की सत्ता सृष्टि पर सर्व परिमाण ने का कोई नया तरीका भी नहीं हो सकता। गोरैया दाना चुगती है, पर शायद जिस मात्रा में दा, दाना चुगती है उससे कहीं अधिक लाभ खेत के अनाज में लगने वाले कीड़ों को साफ करती है। थोड़ी देर के लिए माना कि वह दाना देती नहीं, केवल लेती भर तो है। क्या इस प्रकार समूची सृष्टि में समरसता के एक साथ खिलवाड़ मनुष्य भी को भी इस प्रकार लाभ की आशा से नहीं, मात्र अपनी प्रति हिंसा की भावना से नहीं रही हो, अपने ही साथ अपने बच्चों की तरह निर्भय विचरने वाले को इस प्रकार की सत्ता न्याय है। तो विद्यार्थियों, ये कविता थोड़ी सी बड़ी है, मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा रहा हूँ, आप वीडियो को रोककर इसको पढ़ लीजिएगा। हम इसके मूल जो मूल जो थीम है उसकी तरफ अब चल रहे हैं। मूल थीम यहाँ पर आ गई, आँगन के पंछी गोरैया के विशेषताओं और लेखन की संवेदना। विद्यानिवास मिश्र द्वारा लिखित इस निबंध में मिश्र जी ने गोरैया के महत्व को बताया है। गाँव में कहा जाता है कि जिस घर में गोरैया घोंसला नहीं बनाती वह घर निर्बल हो जाता है। याद रखिएगा, गोरैया एक छोटी सी चिड़िया है जो अपने साधारण रंग रूप में भी घर आँगन को रौनक से भर देती है। लेखक के अनुसार गोरैया में निम्नलिखित विशेषताएं होती है। सबसे पहले निर्भयता। ये छोटी सी चिड़िया निर्भय निशंक आंगन में विचरण करती है, बेधड़क दाने चुगती है, तिनके बिखेरती है और घर आंगन में खुशियां बरसा देती है। सौभाग्य का प्रतीक माना भी जाता है। नेक्स्ट हेडिंग है सौभाग्य का प्रतीक। पहला निर्भयता, दूसरा सौभाग्य का प्रतीक। लेखक के अनुसार गोरैया सौभाग्य का प्रतीक भी है। जिस घर में गोरैया नहीं आती है वह घर दुर्बल, निर्बल और साधनहीन हो जाता है। इसलिए गोरैया का आंगन में चहचहाना सुख समृद्धि का घोतक माना जाता है। पक्षियों में ब्राह्मण। गोरैया को जनमानस ने पक्षियों को ब्राह्मण की संज्ञा दी है, इसलिए वह इतनी आत्मीय और मंगलमय है। चिड़िया का शिकार करने वाले भी इस वजह से गोरैया का शिकार नहीं करते क्योंकि वह शुभ मंगलकारी है। नेक्स्ट है स्वच्छंद पक्षी। स्वच्छंदता से आंग, आंगन में आंगन विचरण करती, आंगन में सूखे गेहूं धान के एक साथ झुंड आता और जरा सा हाथ हिलाती तितर बितर हो जाता। वह वहीं तक ज्यादा दूर नहीं है, इसलिए लेखक कहते हैं गोरैया स्वच्छंद पंक्षी है। नेक्स्ट जन जन की प्रिय। लेखक कहते हैं गोरैया का रूप रंग में कोई विशेषता नहीं है, पर पीले नीले रंगों की खूबसूरती नहीं है, कोयल जैसी मीठी बोली नहीं है, मोर जैसा नृत्य कला भी नहीं है, बाज जैसी उड़ान भी नहीं है, फिर भी गोरैया सबकी प्रिय है क्योंकि उसमें लोगों के दुख दर्द को बांटने की उत्कंठता है, उत्साह है। तुलसी के पौधे के समान पूजनीय है। लेखक ने गोरैया को तुलसी के पौधे से भी समान माना है। जिस तरह फल फूल विहीन गंधहीन तुलसी का पौधा हर आंगन में सुशोभित है, न विशालता है न सघन छांव है, फिर भी आंगन में पूजा जाता, उसी तरह गोरैया भी महज आंगन में उछलती फूटती रहती, इस वजह से प्रिय। इस प्रकार प्रकृति की देन पर्यावरण की रक्षक गोरैया की इन विशेषताओं के कारण ही सौंदर्यहीन गोरैया का जनमानस की प्रिय है। अब हम चलते हैं इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ। चितवन की छांव के रचनाकार कौन है? तो विद्यानिवास मिश्र है। प्रश्न क्रमांक दो, जिस घर निर्वश हो जाता है वहां गोरैया अपना घोंसला नहीं बनाती है। प्रश्न क्रमांक तीन, आंगन का पंछी कैसा निबंध है? तो ललित निबंध है। कौन सा? याद रखिएगा विद्यार्थियों, ललित निबंध है। प्रश्न क्रमांक चार, गोरैया की तुलना किससे की गई है? तो आंगन में तुलसी के पौधे से की गई है। प्रश्न क्रमांक पांच, हमारे देश में अन्न कम पैदा होने के संबंध में क्या तर्क दिया गया? तो चूहे उसे कुतर जाते, बंदर तहस नहस कर जाते, चिड़िया उन्हें खा जाती हैं। तो उपयुक्त सभी। पर यदि ये पूछा जाता कि चीन में क्या तर्क दिया गया तो चिड़िया उन्हें खा जाती। चीन के संदर्भ में सिर्फ चिड़िया उन्हें खा जाती, पर हमारे देश के संदर्भ में उपयुक्त सभी करेक्ट आंसर होगा प्रश्न क्रमांक पांच का। प्रश्न क्रमांक छह, विद्यानिवास मिश्र को प्राप्त सम्मानों की सूची में शामिल नहीं है, तो उन्हें विश्व भारती सम्मान प्राप्त हुआ था, मूर्ति देवी पुरस्कार प्राप्त हुआ था, हेडगेवार प्रज्ञा पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्हें प्राप्त नहीं हुआ था। प्रश्न क्रमांक सात, विद्यानिवास मिश्र का काव्य संग्रह इन चारों में से क्या है? तो पानी की पुकार उनका आगे चलते हैं विद्यार्थी, प्रश्न क्रमांक सात को आप एक बार चेक कर लीजिएगा। रसखान ग्रंथावली भी विद्यानिवास मिश्र का ही काव्य संग्रह है। प्रश्न क्रमांक आठ, विद्यानिवास मिश्र को प्राप्त सम्मानों की सूची में शामिल कीजिए। तो के के बिरला फाउंडेशन का शंकर पुरस्कार, मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार और साहित्य अकादमी महत्तर सदस्य सम्मान उपयुक्त सभी करेक्ट आंसर होगा। विद्यानिवास मिश्र की जन्मतिथि कब है? तो 28 जनवरी 1926 को है। विद्यानिवास मिश्र की जन्मस्थली क्या है? तो गोरखपुर है। विद्यानिवास मिश्र जाने जाते हैं तो प्रसिद्ध ललित निबंधकार के रूप में जाने जाते हैं। प्रश्न क्रमांक बारह, मिश्र जी का निबंध रचनाओं के प्रमुख चितवन की छांव, आँगन के पंछी और कदम की फूली डाल। प्रश्न क्रमांक तेरह, विद्यानिवास मिश्र को भारत सरकार द्वारा कौन सा सम्मान प्राप्त हुआ था? तो पद्मश्री और पद्म भूषण दोनों उन्हें प्राप्त हुए थे। प्रश्न क्रमांक चौदह, विद्यानिवास मिश्र को शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत सरकार ने सम्मानित किया था। कौन से पुरस्कार से? पद्म भूषण से। पंद्रह, श्री विद्यानिवास मिश्र निबंधकार के अतिरिक्त क्या थे? तो वो एक कवि भी थे। प्रश्न क्रमांक सोलह, श्री विद्यानिवास मिश्र जी के ललित निबंध लेखन का प्रारंभ कब से किया गया? तो 1956 से किया गया। प्रश्न क्रमांक सत्रह, श्री विद्यानिवास मिश्र का पहला निबंध संग्रह कब प्रकाशित हुआ? तो 1976 में प्रकाशित हुआ। प्रश्न क्रमांक अठारह, श्री विद्यानिवास मिश्र का जन्म स्थान कहाँ है? तो पकड़ डीहा गांव गोरखपुर में है। प्रश्न क्रमांक उन्नीस, श्री विद्यानिवास मिश्र किसके मर्मज्ञ थे? कला और भारतीय संस्कृति के। प्रश्न क्रमांक बीस, श्री विद्यानिवास जी ने स्नातकोत्तर की पढ़ाई कहाँ से की? तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से की। प्रश्न क्रमांक इक्कीस, श्री विद्यानिवास मिश्र को किस विश्वविद्यालय के कुलपति रहे? तो संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय एवं काशी विद्यापीठ में रहे। श्री विद्यानिवास मिश्र के समाचार पत्र में संपादक तो नवभारत टाइम्स में रहे। श्री विद्यानिवास मिश्र का निधन कब हुआ? तो चौदह फरवरी दो हज़ार पाँच को हुआ। प्रश्न क्रमांक चौबीस, श्री विद्यानिवास मिश्र के साहित्य के किस प्रमुख विधा के सर्जनकार थे? तो वही बात हुई ऊपर ललित निबंध। गाँव में कहा जाता है कि जिस घर में गौरैया अपना घोंसला नहीं बनाता वह घर निर्विष हो जाता है। प्रश्न क्रमांक छब्बीस, गौरैया ठीड होकर चहचहाना किसका प्रतीक है? निर्भय उच्छलता का प्रतीक है। बहुत कन कम आँगन में क्या खिलते हैं? तो करेक्ट आंसर है कमल। अट्ठाईसवां, गौरैया में किसकी विशेषता नहीं है? रूप रंग की विशेषता नहीं है। प्रश्न क्रमांक उनतीस, गौरैया मारना क्या समझा जाता है? तो महान पाप समझा जाता है, महापाप समझा जाता है। प्रश्न क्रमांक तीस, सैनिक क्या लेकर गौरैया का शिकार करते हैं? तो बंदूक लेकर शिकार करते हैं। प्रश्न क्रमांक इकतीसवां, अभियान की सफाई में के लिए क्या किया गया है? तो कविताओं को याद किया गया है। प्रश्न क्रमांक बत्तीस, आँगन के पंछी पाठ में कविताओं को क्या याद किया जाता है? तो अभियान की सफाई।
हमारे देश में कैसे लोग हैं? तो हमारे देश में सयाने लोग हैं। विद्यानिवास मिश्र का निबंध कौन सा है? तो विद्यानिवास मिश्र ने साधारण विषयों को लेकर पौराणिक, ऐतिहासिक एवं साहित्यिक संदर्भों में युक्त करके प्रभावशील बना दिया है। इनके प्रमुख निबंध है तुम चंदन हम पानी, आँगन के पंछी और बंजारा मन, चितवन की छांव, मैंने सिल पहुंचाई। प्रश्न क्रमांक पैंतीस, पंछी कहाँ रहना पसंद करते हैं? तो वे खुले आकाश में आज़ादी पूर्वक उड़ना पसंद करते हैं। तो विद्यार्थियों, ये था विद्यानिवास मिश्र का आँगन के पंछी कविता, जिसमें गौरैया के बारे में हमने पढ़ा। I hope ये वीडियो लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि हमें एक मोटिवेशन मिलता रहे और इसी तरीके से हम आपके लिए नए नए वीडियो लेक्चर लेकर आते रहें। तो साथियों, इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत। इसका next video lecture unit second का महात्मा गाँधी के ऊपर आप लोगों को प्लेलिस्ट में उपलब्ध होगा। तो थैंक्स स्टूडेंट्स वॉचिंग अगेन।